अध्याय चार, अतीत की गूंज। पूरे शहर में अमेलिया की जीत की गूंज के रूप में हेवनवुड ने अपनी नई सद्भावना में आनंद लिया, लेकिन जैसे ही जीवन सामान्य स्थिति में लौटा, वहाँ एक सुस्त उपस्थिति बनी रही। अतीत की एक भूतिया याद जो पत्थर की सड़कों के माध्यम से फुसफुसाती थी। अमेलिया इस भावना को हिला नहीं सका कि अभिशाप, हालांकि पराजित प्रतीत होता है, फिर भी हेवनवुड के भीतर अपनी शक्ति के टुकड़े रखे हुए हैं। वह श्राप के अवशेषों को खोजने के प्रति आसक्त हो गई। एक बार और सभी के लिए इसके सुस्त प्रभाव को मिटाने के लिए दृढ़ संकल्पित हो गई। उसकी खोज उसे शहर के बाहरी इलाके में एक परित्यक्त घर तक ले गई, दरार वाली खिड़कियों और एक क्षयकारी मुखौटा के साथ एक भयानक संरचना। यह शहर के दर्दनाक इतिहास के लिए एक वसीयतनामा के रूप में खड़ा था। एक लंबे समय के अवशेष के रूप में घबराहट और संकल्प के मिश्रण के साथ अमेलिया ने विस्मृत यादों के दायरे में कदम रखते हुए चरमराते हुए सामने के दरवाजे को खोल दिया। अंदर हवा धूल से भरी हुई थी और फर्श के बोर्ड उसके वजन के नीचे करा रहे थे। अमेलिया के पदचाप खाली कमरों में गूंज उठे। जैसे ही उसने घर की खोजबीन की, उसका दिल प्रत्याशा के साथ दौड़ रहा था। उसने महसूस किया कि उसने जो उत्तर मांगे थे वे इन दीवारों के भीतर छिपे हुए थे। एक मंद रोशनी वाले अटारी में अमेलिया ने एक पतंगे खाए गए कंबल में ढके हुए ट्रंक की खोज की। कपड़े को हटाते ही उसके हाथ कांपने लगे। कलाकृतियों की एक सरणी का खुलासा करते हुए एक फटी हुई तस्वीर, एक फीका जर्नल और एक टूटा हुआ हार। प्रत्येक वस्तु का अपना वजन होता है, एक कहानी जिसका खुलासा होना बाकी है। अमेलिया ने ध्यान से तस्वीर की जांच की, उसकी आंखें पहचानने में चौड़ी हो गई। इसने शहरवासियों के एक समूह को चित्रित किया। उनके चेहरे खुशी और आशंका दोनों से भरे हुए थे। उसने कुछ चेहरों को पहचाना, जाने पहचाने शहरवासी जिन्होंने पहली बार अभिशाप की पकड़ का अनुभव किया था। अत्यावश्यकता के भाव से अमेलिया ने अपना ध्यान पत्रिका की ओर लगाया। इसके पृष्ठ गूढ़ लेखन से भरे हुए थे, मानो लेखक ने अभिशाप के सार को पकड़ने का प्रयास किया हो। अमेलिया ने शब्दों को उंडेल दिया, उनके अर्थ को समझने और भीतर छिपे रहस्यों को खोलने के लिए बेताब। जैसा कि उसने पत्रिका के पन्नों में खुद को डुबोया, जिन कहानियों ने खुलासा किया उनमें एक पीड़ा भरे अतीत की तस्वीर चित्रित की गई थी, प्यार और विश्वासघात की एक दुखद कहानी, एक बलिदान जिसने अभिशाप की शुरुआत की थी और पीढ़ियों के लिए हेवनवुड को त्रस्त करने वाले परिणाम। जैसे ही पहेली के टुकड़े संरेखित होने लगे, अमेलिया का दिल दौड़ गया।
उसने महसूस किया कि श्राप केवल एक परिवार के अपराधों का उत्पाद नहीं था बल्कि सामूहिक पापों का प्रतिबिंब था जिसने शहर के इतिहास को कलंकित किया था। इसने हेवनवुड के अस्तित्व के ताने-बाने में जड़ें जमा ली थी, जो अतीत के अनछुए घावों की निरंतर याद दिलाता था। अभिशाप की अंतिम पकड़ को तोड़ने के लिए निर्धारित अमेलिया ने उन लोगों की तलाश की जो पत्रिका में निहित कहानियों से जुड़े थे। उसने उनके खातों को सुना, उनके साझा इतिहास के अंशों को एक साथ जोड़ा, उनकी सामूहिक यादों के माध्यम से। एक योजना उभरी, एक जोखिम भरा प्रयास जिसके लिए पूरे समुदाय की एकता और शक्ति की आवश्यकता होगी। अमेलिया के मार्गदर्शन में शहरवासी हेवनवुड के अंधेरे अतीत के स्थलों के माध्यम से एक औपचारिक यात्रातीर्थ यात्रा पर निकल पड़े। साथ में उन्होंने उन यादों और दर्द का सामना किया जो बहुत लंबे समय से चले आ रहे थे, प्रत्येक चरण के साथ श्राप के प्रभाव के अवशेषों को शुद्ध कर रहे थे। तीर्थयात्रा की समाप्ति पर शहरवासी हेवनवुड के केंद्रीय वर्ग में एकत्र हुए, उनके चेहरे दृढ़ संकल्प और भेद्यता के मिश्रण को दर्शाते हैं। अमेलिया उनके सामने खड़ी थी, भीड़ को संबोधित करते हुए उसकी आवाज स्थिर थी। हम आज यहाँ अपने अतीत को पुनः प्राप्त करने और अपने भविष्य को आकार देने के लिए खड़े हैं, उन्होंने घोषणा की। उनके शब्द उपस्थित लोगों के दिलों में गूंज रहे थे। साथ में हम किसी भी सुस्त अंधेरे से ज्यादा मजबूत हैं। और उन शब्दों के साथ ऊर्जा का एक शक्तिशाली उछाल हेवनवुड के माध्यम से स्पंदित हुआ, जो अभिशाप के अंतिम अवशेषों को दूर कर रहा था। शहर का परिवर्तन पूरा हो गया था, अतीत की गूंज खामोश हो गई, एक उज्जवल भविष्य के वादे से बदल गया।